जै माता चंडी का भवानी, भवानी मा दस जुला की चंडी का भवानी जिनों ने हाँ पर इतना भव्या और दिव्या आउजन कराया और हमारे बीच में सौरब मेठानी जी भी है जो कि हमारे उत्राखंड के युवा गायक और जिनको आप अनेक कैस्टों में अनेक गीतों में आपने देखा होगा इनको जादतर ये देविये गीत जादतर गाते हैं उन्हें गीतों के माध्यम से इनको आसीरवाद मिलावा है और हमारे बीच में हैं और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो दस जुला जो बन्यात होरी चंडी मा की चंडीका की उसका जो गीत का जो संकलन जो चोबिस गाओं UFO गया माध्यम से पि इनकी से बह्तले निकलावा है तो आप लोगों सुने होगा नहीं सुना तो आप चंडीका भावानी के है और हमारे बीच में हैं मैं इनसे भी आपसे परिश्य करवाना चाहूंगा वैसे परिश्य के मौतास तो नहीं लेकिन इस ब्लॉक के माधिम से आप तक उनको पहुंचाना चाहता हूं आप उनको भी सुने क्योंकि उनका भी बहुत बड़ा योगदान रहा है इस यात्रा मे इस बन्यात में क्योंकि गीत संगीत सही हमारी संस्कृति का एक परिश्य होता है तो मैं आप उसे मिलाना चाहूंगा और मैं जानना चाहूंगा कि कल सिमा भगवती ब्रामण वाला मैं थी तो कैसा अनुभा हो रहा है कैसा इन्होंने यहां पर इस चीज को इस अनुभा को अपने जीवन में कैसे उता रहा है क्या क्या वन बहुर रहे हैं वो जरूर जानेंगे हम स्वराब में ठानी जी के साथ में तो सवरब जी आपका भी बहुत वह स्वागत है हमारे ब्लॉग में अधन्यवाद संजैनेगी जी और मैं ज्यादा तो क्या बोलूँ पर एक नया एक्सपिरियंस था और नया एक्सपिरियंस यह था कि मैंने कभी सोचा भी था मैंने गीत काया है और मैं सवागय शाली अपने आपको मानता हूं कि मैं जुमा भगवती चंडी का परदस्ष कोई इंसिडेंस और ऐसी परस्थिती वनी माँ भगोती ने हम सब को आशिवाद देने आना होगा ये मैं इसको मानता हूं कि एक ऐसी परिस्थिती थी कि माँ भगोती ने हमारे ये जो ब्रह्मन वाला है देरा दून में एक छेतर है जो वहाँ आके सभी लोगों को इतनी तादार में भीड थी सब लोगों को माँ भगोती ने आसे दिया और जो इस चाहरी कम को कराया कारिकम मैं इसको क्या कहो मा भगति को जिनोंने यहां पर बुलाया जिनके वजह से मा भगति आई अमारे परमित्र हमारे बहाई है रिशूप इल्दियाजी उनके माध्यमसे और आप में मानएगे मेरी बात तो मैं अभी मा भगति कल साम को दिन, मैं यहां आई थी और अभी स प्रांगण में आके करें होंगे आपनी बेटी की विदाई करी होगी तो तो बड़ा अच्छा माहूल रहा है इसे एक तो धर्मस्व भी बच रहा है इससे हमारा हिंदुत्व भी बढ़ रहा है ऐसे से आयोजन होने से हमारा हिंदुत्व कहीं न कहीं हा भी होगा और अगर हम भारत वर्श की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारा हिंदुत्व होना चीए हमारा ध्रम होना चीए और अब हम अगर अपने राजी की बात करते हैं उ उनके लिए तो वो संस्कृति से रूबरू होते रहें पर जब भगवती यहां पर आई तो 60 फिस्दी लोग वो थे जिनको पता ही नहीं है उनोंने वीडियोस में देखा है उनोंने अन्य परकार के ब्लॉग में देखा है कि भगवती की डोली नाच रहे हैं कहीं भगवती का निशान नाच रहा है कहीं पांडव नाच रहे हैं पर यह क्या चीज अभी भी जिन बच्चों ने यहां पर देखा होगा जिनकी 5 से और 15-20 की उमर होगी वह अपने माता पिता अपने दा के बारे में पता चलेगा क्योंकि इस टाइम सब लोग अपने पढ़ाई में अपने काम धाओं में ऐसे व्यस्ता हैं कि धरम संस्कृति संसकारों के लिए सब हर इंसान पर समय नहीं है तो मेरा मानना यह है यह बड़ा अच्छा अतुलनिया कार्य हमारे मुहले में हुआ है मा भगुती ने हम सभी को दर्शन दिये हैं और इस ब्लॉक के मादियम से आप सभी से व्यागर करूंगा जो जो देख रहे हैं कि मई लास्ट में वीक में और जनवरी फर्स वीक में जून फर्स वीक में दस जूला पट्टी में बहुत बड़ी बन्यात है जिसमें सेकड़ तो हमंनलों लोग आते हैं मा भगुति कर दर्शन पाते हैं और रहें खालबनेन साथ हम अपने उत्राखंड को भी मजभूत कर रहे हैं धरम को भी मजभूत कर द्यभण तो यह सौरब जी और सौरब जी हम जो बजन ने गाया था तो उसकी दो लाइन जरूर अगर आपको याद होंगी तो वैसे तो याद होंगी पका क्योंकि तो दो लाइन जरूर अपको सुनाता हूं और वह बड़ा में नया एक्सपिरेंस भी था वह हमारे संजे भाई लोगो तो उस गीत में यह था कि हमने 25 से 35 वह कैर hyvinus में नाम लिए थे तो किस प्रकार से पट्राइम जेतना मुझे आता है मंशलय कि जय माथा चंडी का भवानी भावानी दस जू लागी चंडी का भवानी भावानी मा जे माता चंडी का भवानी भवानी मां दस जुला की चंडी का भवानी जर मड डुंग क्योडी जग्डी कांडे मोड की इसाल बन थपल मां थपगों अर मोड की थपगों अर सोड की बेंजी कांडे कैलना फड़ तुली टु किंडा की तलगड क्योडी बाजी आगर को खंडी की, आगर को खंडी की, हे माता तेरू आशेश भवानी मा दस जुला की चंडी का भवानी, भवानी मा दर्शन दी जाहे मेरे माझी भवानी माँ चंडी का भवानी मेरी माँ जी भवानी माँ पुले चंडी का मया की जै तो ये थे मारे बीच में सौरब में ठण जी और कृष्णा गडियाल जी पुना आप लोगों का भी बहुत-बहुत धन्यवाद आपने इस दिव्या जो आयूजन में जो चार चांद लग आप लोग बन्यात में जरूर आप आमानतित हैं और अब बहुत-बड़ा हम लोग आयूजन कराएंगे तो आप जितने भी लोग इस वीडियो को इस ब्लॉक को देख रहे हैं अगर फेस्वुक में देख रहे हैं तो फेस्वुक का आप लाइक करें और चैनल को सब्सक्रा यहार्ड जरू करेंगे क्योंकि जादसे सब्सक्राइब करेंगे तो आप सभी लोग आमंतित हैं मई लाष्ट और जून फास्ट में महडगाओं महड दशजुला गाओं में तो आप सभी लोग का भी बहुत-बहुत-धन्यवाद जितने लोग ब्रामनवालादंवें जो सबी लोग का भी बहुत बहुत धन्यवाद आपके स्वहियों के लिए आपकी जो भाव थे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जै माचंडिका जै माचंडिका